Superstar Shahrukh Khan के बेटे आर्यन खान फिलहाल ड्रग केस के चलते न्यायिक हिरासत में हैं। आर्यन खान को दो अक्टूबर को मुंबई से गोवा जाने वाली क्रूज शिप में चल रही ड्रग्स पार्टी में शामिल होने के कारण गिरफ्तार किया गया था। उनके वकील का दावा है कि आर्यन के पास कोई ड्रग्स बरामद नहीं हुआ, जिसके बिना पर आठ अक्टूबर यानी आज आर्यन की जमानत याचिका पर सुनवाई होनी है। देखा जा रहा है कि शाहरुख खान के सपोर्ट में काफी स्टार्स खड़े नजर आ रहे हैं। उसी के साथ रवीना टंडन ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट के जरिए अपनी बात कही है। उन्होंने लिखा, शर्मिंदगी से भरी राजनीति खेली जा रही है। ये एक युवा लड़के की जिंदगी है और भविष्य है जिससे लोग खिलवाड़ कर रहे हैं। दिल टूटने वाली बात है। वहीं आर्यन खान को लेकर एक्ट्रेस सोमी अली ने भी सोशल मीडिया पर एक पोस्ट शेयर किया है। उन्होंने अपने ऑफिशियल इंस्टाग्राम अकाउंट पर लिखा, कौन सा बच्चा है जिसने ड्रग्स के साथ एक्सपेरिमेंट नहीं किया? इस बच्चे को घर जाने दो। ड्रग्स और वैश्यवृत्ति कभी खत्म नहीं होने वाले, इसलिए उन्हें अपराध मानना ही बंद कर देना चाहिए। सोमी अली ने आगे लिखा, ये एक बच्चे के बच्चे होने का सीन है, कोई भी यहाँ संत नहीं है। मैंने पंद्रह साल की उम्र में गांजा ट्राई किया था और फिर फिल्म आंदोलन के सेट पर दिव्या भारती के साथ दोबारा पिया था। मुझे कोई पछतावा नहीं है। बता दें कि आज आर्यन खान की जमानत याचिका पर सुनवाई होनी है। सात अक्टूबर को पेशी के दौरान कोर्ट ने एनसीबी की मांग ठुकराते हुए आर्यन खान की कस्टडी बढ़ाने से इनकार कर दिया था। कोर्ट ने एनसीबी से कहा कि उनके पास उचित समय था आरोपी से पूछताछ करने का। ऐसे में आर्यन खान को चौदह दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया। आज की हमारी इस खबर में इतना ही। आप क्या कुछ सोचते हैं हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसे तमाम अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल इंडिया न्यूज़ नेशनल।